नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today channel पर हार्दिक स्वागत है। अभी की लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। जैसा कि दोस्तों आपको मालूम होगा कि भर्ती परीक्षाओं से संबंधित वही खबर मैं देता हूं जो सही और सटीक होता है। उसी क्रम में TGT PGT और उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट प्राप्त हुई है। आपको मालूम होगा कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का कयास लगाया जा रहा है, जिसके लिए धरना प्रदर्शन भी प्रयागराज में किया गया, यानी कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग पर किया गया। उसी के साथ साथ एक मांग और रखी गई जो कि बहुत बड़ी मांग थी कि TGT PGT की परीक्षा समयबद्ध तरीके से कराकर इसे पूरा करवाया जाए। तो क्या समयबद्ध तरीके से हो पाएगा? समाचार पत्र में आप लोग पढ़ते होंगे कि मामला उलझा है, उलझा है। उधर एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती का भी मामला उलझा है, जिसमें शैक्षिक अर्हता वाली बात थी जिसका समाधान होना था, वह विवाद सुलझा नहीं है, अर्हता विवाद सुलझा नहीं है, जिसके कारण भर्ती आ नहीं पा रही है, ना उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को अधियाचन भेजा जा रहा है। तो सब अपडेट दूंगा, वीडियो में समझाने का प्रयास करूंगा आखिरकार परीक्षा कब तक हो सकती है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से कुल सचिव के यानी कि सहायक कुल सचिव के अड़तीस पदों पर भर्ती की जाएगी। यूपीपीएससी के माध्यम से अगस्त के दूसरे हफ्ते में इसका विज्ञापन जारी किया जाएगा। साथ साथ आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि Lt Grade शिक्षक भर्ती का विज्ञापन भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से आना है, लेकिन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा स्पष्ट जवाब Lt Grade शिक्षक भर्ती को लेकर नहीं दिया जा रहा है। हमने आपको बता दिया है पहले ही कि पंचानवे प्रतिशत मानकर चलिए कि अगस्त माह में Lt Grade शिक्षक भर्ती का जो विवाद है वह सुलझ जाएगा, अर्हता विवाद को सुलझा दिया जाएगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को विज्ञापन अधियाचन भेजा जाएगा, तब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग विज्ञापन जारी करेगा। दोस्तों, राजकीय विद्यालयों में Lt Grade शिक्षक भर्ती और प्रवक्ता भर्ती के विज्ञापन शीघ्र जारी करने की मांग को लेकर प्रतियोगी छात्र मोर्चा के बैनर तले प्रतियोगी छात्रों ने बुधवार को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर धरना भी दिया था। सभी को पता है, इसके बारे में बताने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, जो अर्हता विवाद था, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का कहना है कि हमने तो अपना काम कर दिया, हमने तो भेज दिया अधियाचन वापस, अब जो है समाधान जहाँ से होना है वहाँ से होगा। अजय कुमार द्विवेदी जो अपर शिक्षा निदेशक हैं, उनसे मुलाकात की गई। मुलाकात के दौरान अपर शिक्षा निदेशक ने छात्रों को बताया कि समकक्ष अर्हता के विवाद का समाधान अंतिम चरण में है और मैं आपको स्पष्ट रूप से बताना चाहता हूं कि अगस्त माह में इसका विवाद सुलझ जाएगा, समकक्ष अर्हता वाला जो विवाद है वह निपट जाएगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को अधियाचन भेज दिया जाएगा, उसके बाद विज्ञापन आएगा। तो अभी आपको समय लग सकता है। दोस्तों, TGT PGT भर्ती को लेकर आप लोग पूछ रहे हैं तो TGT PGT के संबंध में आपको बता दूं कि सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में जो स्नातक टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए तेरह लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, उनकी परीक्षा कब होगी? हमें जो जानकारी मिली है कि परीक्षा को लेकर अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं हुआ है, ना कैलेंडर को लेकर कोई भी डिसीजन हुआ है। कई बार बता चुका हूं। आपको बता दें कि विज्ञापन आए काफ़ी महीने हो गए, सभी लोग कभी अक्टूबर में परीक्षा कराएंगे, कभी नवंबर में परीक्षा कराएंगे। मैं एक समय बताता हूं कि अक्टूबर से लेकर दिसंबर या अक्टूबर से लेकर जनवरी, वही सही होता है। जब कोई मंथ डिसाइड नहीं तो आप मंथ नहीं बता सकते किसी को। जब कोई तिथि निर्धारित नहीं हो आप तिथि किसी को नहीं बता सकते, और तिथि बताना भी नहीं चाहिए, केवल मंथ बताना चाहिए, क्योंकि यह आयोग की गोपनीयता होता है। उसे जो भंग करेगा और एक बार चापा जाएगा तब पता चलेगा कि किस तरह की बात है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि अक्टूबर में तो परीक्षा नहीं होने वाला है अभी करंट की जानकारी के अनुसार, जैसी स्थिति परिस्थिति है। नवंबर से लेकर जनवरी फरवरी तक आप मान कर नवंबर में भी उम्मीद कम दिख रहा है। वैसे नवंबर में हो सकता है आयोग अगर तीव्र गति से वर्क करे। अब कहेंगे कि अध्यक्ष और सदस्य के बारे में, तो देखिए सदस्य अपना काम करें, अध्यक्ष की ज़रूरत है। अध्यक्ष अभी है नहीं, कार्यवाहक अध्यक्ष हैं, तो अध्यक्ष कब आएंगे? तो अगस्त माह में इनके भी आने के चांसेज हैं। अगर कैलेंडर की बात करें तो कैलेंडर की कोई चर्चा नहीं है, पता नहीं कैसे कह दिया गया कैलेंडर जारी किया जाएगा, अभी कोई चर्चा नहीं है। अगर कैलेंडर आना होगा तो 15 अगस्त के बाद ही आएगा, उससे पहले आने के कोई चांसेज ही नहीं है। साथ साथ आप लोगों ने एक बड़ी बात कही थी, क्या नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी? हमने आपसे कहा था कि एक प्लानिंग के तहत सरकार वर्क कर रही है, जो सूत्रों ने जानकारी दी, और कई बार बता चुका हूं, एक बार नहीं। अगर दो चरणों में भर्ती की गई, जैसे T R E three व three point zero, four point zero, two point zero, जैसा कि बिहार में हो रहा, उसी प्रकार के अगर उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने किया तो आप मान कर चलिए पहला विज्ञापन मई 2025 के पहले, दूसरा विज्ञापन 2026 फरवरी के पहले, दो विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा, वन और टू। अगर एक विज्ञापन जारी किया गया तो मई के बाद ही विज्ञापन आएगा, हो सकता है इंड में आए, क्योंकि प्लानिंग के तहत नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती पर जो विचार हुआ है उसके अनुसार भर्ती को इस तरह से कंप्लीट कराया जाएगा कि 2027 का चुनाव जो है छः सात महीने बाकी रहे।
बात समझ रहे? मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, इस प्रकार की जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो अगर आपको ऑथेंटिक जानकारी रेगुलर चाहिए तो आप हमसे जुड़िए, क्योंकि मैं बहुत ही सटीक बता रहा हूँ। सुपर टेट भी इस साल नहीं होगा, ना यूपी टेट होगा, उसके भी चांसेस नहीं, सब कुछ अगले साल होने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यूपी टेट के संबंध में भी आप लोग जानकारी मांगते रहते हैं। कई प्रतियोगी छात्रों ने हमसे कहा कि सर आप बताइए, क्या बीएड वाले भविष्य में कभी शामिल हो सकते हैं प्राथमिक में? तो भैया उनके चांसेस अभी तो नहीं है, भविष्य में क्या होगा भविष्यवाणी अभी से नहीं कर सकता, क्योंकि जानकारी कलेक्ट करने के बाद आप तक पहुंचाता हूं। आज कुछ जानकारी और है, छः दिन बाद हो सकता है कोई और जानकारी मिले, बातें पलट जाएं। तो जो लेटेस्ट वीडियो मेरा है, जो करंट की जानकारी है, जो अंतिम वीडियो है, उसी को मानकर सही चलिएगा, क्योंकि उसी में सच्चाई छिपी होती है। रेगुलर वीडियो देखने वाले ही इस चैनल की वीडियो को ज़्यादा पसंद करते हैं और समझ पाते हैं। जो अल्टरनेट लोग हैं, कभी इस चैनल पर कभी उस चैनल पर पचहत्तर चैनल ज्वाइन किए हैं, उनका दिमाग हमेशा भ्रमित रहता है। तो हमने आपको बता दिया TGT PGT के संबंध में, Lt Grade Teacher Vacancy के संबंध में, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के संबंध में जो बताएं वही सत्य है। यूपी टेट के संबंध में जो बताएं वही सही है, और सुपर टेट के संबंध में जो बताएं वही सही है। जो सत्य रहेगा वही मैं आपको बताऊंगा। बाकी एक बड़ी प्लानिंग नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर चल रहा है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर प्लानिंग चल रहा है कि अब लखनऊ में धरना प्रदर्शन किया जाए, और शिक्षा मंत्री का बयान भी सामने आ गया है कि नई प्राथमिक भर्ती को लेकर सरकार का कोई भी प्लान नहीं है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार का कोई भी प्लान नहीं। जब सरकार का प्लान ही नहीं तो भर्ती कहाँ से होगी, आप लोग समझ सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो में आनंद आया हो, वीडियो पसंद आया हो, इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी पर डे आप चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।